Hello friends, Prem the kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज कचरी से बनने वाली न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। देखिए, हमने यहाँ पर कचरी मीडियम साइज़ की कचरी ली हैं। अभी जैसा भी आपको पता हो कि कचरी का सीज़न चल रहा है, आपको मंडी में आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी या फिर गाँव में खेतों में आपको वैसे भी ये कचरियाँ मिल जाएंगी। तो अभी इसका सीज़न चले जाएगा, उसके बाद भी हम इसको कैसे रख सकते हैं और कैसे इसका अचार बनाकर खा सकते हैं, तो यही रेसिपी आज आपको मैं बताने वाली हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें क्योंकि मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट बात बताने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पर देखिए मीडियम साइज़ की कचरी ली है और इनको अच्छे से धो लेना है। ध्यान रहे कि हमारी कचरी को धोने के बाद में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। या तो आप कपड़े से अच्छे से पोंछ लें या फिर इसको आप सुखा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कचरियों को अच्छे से धो लिया है और सुखा लिया है, बिल्कुल भी नहीं है पानी इसमें। और इसमें हम एक कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद में हम इसके कुछ बीज के दाने लेंगे और दाना लेकर उसको चेक करेंगे कि हमारी कचरी कड़ी तो नहीं है। इसी तरह हमें सभी कचरियों को कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सभी कचरियों को अच्छे से कट कर लिया है और ऐसे ही हम चेक करेंगे कि तो देखिए हमारी सभी कचरियाँ कट कर तैयार हो चुकी हैं। मैंने बीच में एक कट लगाया है, मैंने पूरी तरह कट कचरी को नहीं काटा है क्योंकि हमने इसको साल भर रखना है। अब यहाँ हम इसका कुछ मसाले ले लेते हैं। मैंने यहाँ पर दो चम्मच लाल मिर्च लिए हैं और दो चम्मच ही हल्दी पाउडर लेंगे। मैं यहाँ पर एक किलो कचरी का मसाला बता रही हूँ, आप अपने अनुसार भी ले सकते हैं। और दो चम्मच ही धनिया पाउडर लेंगे और डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पर नमक लिया है। मसाले आप अपने अनुसार भी ले सकते हैं। तो और यहाँ पर मैंने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर हम तेल लेंगे। यह तेल अचार का तेल है। आपके पास यदि अचार का तेल नहीं हो तो आप तेल को गरम करके और अच्छे से ठंडा करके मसाले में मिला लें, क्योंकि हमारे मसाला है जो सूखा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि सूखे मसाला कचरियों में अंदर नहीं भरा जाएगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए अचार का तेल मिला लिया है और अचार के तेल मिलाने से बहुत ही अच्छा कलर आता है। यदि आपके पास तेल अचार का हो तो आप ले सकते हैं। मसाला बनाने के बाद में देखिए जो मैंने कट लगाया है कचरियों में, उसमें हम अच्छे से मसाला भर देंगे। आप हाथ से भी मसाला इसमें अंदर भर सकते हैं या फिर चम्मच से भी अच्छे से भर सकते हैं। ध्यान रहे कि हमारे यदि मसाला कम पड़ रहा है तो हम और बना लेंगे इसी तरह, लेकिन मसाला हमें बहुत अच्छे से भरना है इसमें, क्योंकि अचार में जितना मसाला होगा अचार उतना ही टेस्टी बनेगा।
तो इसी तरह मैंने देखिए सभी कचरियों में मसाला अच्छे से भर लिया है। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल पर यदि आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो देखिए मैंने सभी कचरियों को अच्छे से भर लिया है और भरने के बाद में हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई को गैस पर रख देते हैं। हम यहाँ पर इसमें तेल लेंगे। तेल मैंने यहाँ पर थोड़ा ही लिया है, आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर तेल थोड़ा ही लिया है क्योंकि मैं यहाँ पर बाद में तेल गरम करके डालूँगी। तो तेल को चेक करें कि तेल हमारा गरम अच्छे से हुआ है या नहीं हुआ है। तो मैंने यहाँ जीरा डालकर तेल को अच्छे से देख चेक कर लिया है। तो अभी अच्छे से प्रॉपर गर्म नहीं हुआ है, इसको बहुत ज़्यादा गर्म करना है। देखिए अब तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और गर्म होने के बाद में हम इसको दो मिनट ठंडा होने के लिए रखेंगे। ज़्यादा गर्म तेल में हमें मसाले नहीं डालने हैं, नहीं तो हमारे सारे मसाले जल जाएंगे। मैंने यहाँ पर दो चम्मच जीरा लिया, दो चम्मच मेथी दाने और दो चम्मच ही मैंने यहाँ पर अज अजवाइन ली है और दो चम्मच मैंने यहाँ पर राई ली है और दो चम्मच ही मैंने यहाँ पर सौंफ लेंगे और सभी मसालों को डाल देंगे। ध्यान रहे कि हमें मसाले गरम तेल में बिल्कुल भी नहीं डालने हैं। और यहाँ पर मैंने एक चुटकी हींग ली है, हींग से इसका टेस्ट और कलर दोनों ही अच्छा आएगा और इनको अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पर हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, आधा चम्मच ही मिर्च लेंगे और आधा चम्मच ही नमक लेंगे, क्योंकि हमें मसाले ज़्यादा ऐड नहीं करने हैं क्योंकि हम कचरियों में भर चुके हैं मसाला। तो यहाँ पर हम कलर के लिए कुछ मसाले ले रहे हैं। तो हम इस तेल में अब जो सारी कचरियाँ हैं जो हमने भरी हैं उनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम कचरी को अच्छे से मिक्स कर कर लेंगे। देखने में देख कितना टेस्टी लग रहा है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। यदि आप इसको एक दो दिन में खाएं तो आप इसमें एक भाप दिला लें। मैंने यहाँ पर गैस को बंद कर रखा है क्योंकि मैं यहाँ इस अचार को साल भर स्टोर करके रखूँगी, तो मैं इसको ऐसे ही रखूँगी। मैंने यहाँ पर दो चम्मच कलौंजी ली है और ध्यान रहे कि कलौंजी को ऊपर से डालना है, सभी मसालों के साथ ऐड नहीं करना है। जब हमारा मसाला ठंडा हो जाए तब हमें कलौंजी को डालना है, जिससे इसका टेस्ट और फ्लेवर अच्छा आता है। तो देखिए हमारा अचार बनकर तैयार हो गया है। और ध्यान रहे कि इसको हमें ठंडा होने के लिए रख देना है, दो तीन घंटे या ओवरनाइट भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर ओवरनाइट इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था और ठंडा होने के बाद में हम इसको एक डब्बे में भर लेंगे।
डब्बे में भरने के बाद में देखिए अभी हमारे अचार में तेल कम है तो हमने तेल को गरम कर लिया है और गरम करने के बाद में हमें गरम तेल नहीं डालना इसमें, उसको भी ठंडा करके हम अचार में डालेंगे। ऐसे डालने से जो हमारा अचार है वो पूरे साल भर चलेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल भी ख़राब।